अध्यक्ष श्री श्री विवेक ठाकुर जी।
आदरणीय सभापति महोदय, अ, मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने नए संसद भवन में प्रस्तुत राष्ट्रपति के प्रथम अभिभाषण पर अपने विचार प्रस्तुत करने का अवसर मुझे प्रदान किया। सभापति महोदय, आज भले ही हम नए संसद भवन में प्रवेश कर चुके हो, परंतु पुराने सदन की एक स्मृति संस्कृत के एक श्लोक के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहूँगा। सर्वदा शयान नृपः प्राज्ञ स्वमते न कदाचन सम्याधिकारी प्रकृति सभा सत सुमते स्थित। यह श्लोक लिफ्ट नंबर चार के पास स्थित गुंबद पर अंकित है। पद्म पुराण में इसे सर्वलोक सुखप्रदम कहा गया है। सांख्य दर्शन में इसे अत्यंत लोकहितम सत्यम कहा गया है। इस श्लोक का अर्थ है कि राजा को हमेशा बुद्धिमान रहना चाहिए। बुद्धिमत्ता और समर्पण की भावना से प्रमाणिक होती है निर्णय लेने की क्षमता, और उन्हें यह सुनना चाहिए कि सदन में अन्य लोग क्या कहते हैं, उसे सभी की भलाई के लिए कार्य करना है। सभापति महोदय, आप सोच रहे हों कि उपरोक्त श्लोक की चर्चा मैंने क्यों की। वो इसलिए कि उपरोक्त श्लोक में जो प्रधान सेवक से अपेक्षा की गई है, उन सभी की पूर्ति हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले दस वर्षों में की। और ये बजट देखकर यही प्रतीत होता है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी बुद्धिमत्ता और समर्पण की भावना से जिस प्रकार कार्य कर रहे हैं वो साफ-साफ परिलक्षित होता है। वरना हमने कितने चुनावी वर्ष के बजट देखे जिनमें फ्रीबीज की भरमार होती थी, परंतु ये बजट भारत के अमृतकाल का बजट है, जिसमें दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत के Road मैप को जुलाई में प्रस्तुत करने की बात कही है। यह एक दूरदर्शी सोच के बजट का झलक है, क्योंकि यह इंटरिम बजट है। जब दूरदर्शिता की बात आती है तो पूर्व प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह जी का इस सदन में Demonetisation पर दिया बयान याद आता है, जिसमें उन्होंने बहुत ही नामी गामी इकोनॉमिस्ट थे केन्स, उनको कोट किया और कहे, कहा कि वर्तमान सरकार जो नीति लेकर आई है उससे वह दूरदर्शी लाभ की अपेक्षा कर रही है, पर केन्स का कहना है in the long run we are all dead. अर्थात हमें निकट भविष्य की चिंता पर ध्यान देना चाहिए, ना कि भविष्य की दूरदर्शी योजनाओं पर। विचार करिए, ऐसे विचार वाली सरकार ने देश पर दशकों तक राज किया और इसी दूरदर्शिता का अभाव था कि जब दो हज़ार चौदह में हम सत्ता में आए तो अर्थव्यवस्था पूरी तरह से तबाह स्थिति में थी।
उन्हीं पूर्व प्रधानमंत्री जी का उस समय का एक और बयान अगर मैं जिक्र करूं, Demonetisation को ऑर्गेनाइज लूट और लीगलाइज प्लंडर जब उन्होंने कहा था, मैं सदन को आपके माध्यम से बताना चाहूंगा कि ऑर्गेनाइज लूट और लीगलाइज प्लंडर उसे कहते हैं जब देश में ऑयल बॉन्ड्स के माध्यम से तेल खरीदा जा रहा था ताकि भुगतान मौजूदा वित्तीय वर्ष में ना करना पड़े और करंट अकाउंट डेफिसिट कम दिखे। ऑर्गेनाइज लूट और लीगलाइज प्लंडर तब होता है जब बजट में लॉस और बोरोइंग की कैरी फॉरवर्ड कर फिस्कल डेफिसिट को पेपर पर लिमिट में रखने का प्रयास किया जाता था, पर वास्तव में वह अपनी लिमिट से कहीं ज्यादा होता था। ऑर्गेनाइज लूट और लीगलाइज प्लंडर तब होता है जब टू जी घोटाला होता है, कोल घोटाला होता है, कॉमनवेल्थ गेम्स घोटाला होता है, अगस्ता वेस्टलैंड घोटाला होता है, और यह सब होता था एक अर्थशास्त्री प्रधानमंत्री और अर्थशास्त्री वित्त मंत्री के नाक के नीचे, और दोनों इस सदन के सदस्य अभी भी। ऐसी की गई थी कि जिसका वर्णन कम करे आदमी वही उचित। वो सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि दूरदर्शिता का अभाव था और राष्ट्र के प्रति समर्पण नगण्य था। भाव एक जमींदार और जागीर का था और एक चरमराई अर्थव्यवस्था के साथ हमारा सरकार में गृह प्रवेश हुआ था। सभापति महोदय, 2014 में जब हम आए और इकोनॉमी की समीक्षा की तो हालात भयावह थे। एक जोरदार बहस छिड़ी कि स्टेट ऑफ इकोनॉमी पर व्हाइट पेपर लाया जाए और देश और दुनिया जाने कि किस अवस्था में देश आकर खड़ा है। बोला ही जाता था कि भारत फ्रेजाइल फाइव में, पॉलिसी पैरालिसिस से ग्रसित, बैंक्स बैड शेप में है, बोरोइंग फिस्कल मिसमैनेजमेंट का अहम हिस्सा बन गया था। मैंने पहले भी जिक्र किया, इन्फ्लेशन आउट ऑफ कंट्रोल था, लेकिन उस व्हाइट पेपर को तब लाने पर हालात ऐसे बन जाते कि सारे इन्वेस्टर्स भाग जाते और India इन्वेस्टमेंट स्टोरी जो है तहस नहस होना तय था। और वहां से प्रधानमंत्री के कुशल नेतृत्व में 10 साल की आर्थिक सशक्तिकरण और समृद्ध भारत की जो यात्रा पर हम चले, आज फ्रेजाइल फाइव से विश्व की पांचवें सबसे बड़ी इकोनॉमी तो बने ही, और फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी का आज सेहरा पहन हम जल्द ही तीसरे सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। बाधाएं तो ऐसी आई कि विश्व हिल गया, बाधाएं तो ऐसी आई कि विश्व हिल गया। कोविड जैसी महामारी ने वर्ल्ड इकोनॉमी को हिला दिया और जियोपॉलिटिकल हालात, युद्ध, सब कुछ एक साथ होकर एक नए वर्ल्ड ऑर्डर को भी स्वरूप देने लगा। और हमारा भारत अग्रणी होता है इस बीच से ब्राइट स्पॉट बनकर निकला।
लेकिन आज मैं माननीय वित्त मंत्री जी से आग्रह करना चाहूंगा कि इसी सत्र में वह व्हाइट पेपर सदन में जरूर लाएं, ताकि देश जाने कि इन्होंने कहां हमें लाकर खड़ा किया था और हम देश को आज 10 वर्ष में कैसे कैसे कहां आज हम भारत को ब्राइट स्पॉट बना बैठे, एक चमकता सितारा जिसको विश्व अब हर समस्या के निदान के लिए आशा भरी निगाह से देखता है और जान लें कि बिना भारत के पोजीशन तय किए ग्लोबल ओपिनियन अब शेप अप नहीं करता। इसके साथ साथ सभापति महोदय, मेरा स्पष्ट मानना है कि भारत का फॉरेन पॉलिसी का ट्रांसफॉर्मेशन जिसमें इंडिया फर्स्ट आया, वह एक केस स्टडी बन चुका है और आज के इस भारत पर हमको नाज है और गर्व भी। 2014 से पूर्व महंगाई की क्या स्थिति थी? Inflation rate out of control था। उस समय की स्थिति को देखकर एक जर्मन इकोनॉमिस्ट कार्ल पोल का इन्फ्लेशन के संबंध में एक कोट याद आता है, inflation is like a toothpaste, once it's out you can hardly get it back. इसी प्रकार से अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति हेनरी ट्रूमैन ने कहा था कि a recession is when your neighbour is out of work, a depression is when you are out of work. और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इकोनॉमिक रिसेशन और इकोनॉमिक डिप्रेशन दोनों से हम भारतीयों को बचाया। आदरणीय सभापति जी, देश को बांटने का हाल फिलहाल एक जबरदस्ती का विवाद खड़ा किया गया और पुरजोर कोशिश हुई, लेकिन इतने बुरे तरीके से भारत की जनता ने बीते चुनाव में इनके इरादों पर पानी फेर दिया कि ये समझ ही नहीं पाए। हमारी सरकार ने चार जातियों को विकास के लिए बेंचमार्क बनाया है और यह संपूर्ण सच है, गरीब, किसान, महिला और युवा। आदरणीय सभापति जी, प्रधानमंत्री जी का तो यह स्पष्ट मानना है कि यदि हम इन चार जातियों का उत्थान करते हैं तो देश का उत्थान स्वतः हो जाएगा और यह सही भी है। इसलिए सभापति महोदय, पीएम आवास योजना ग्रामीण के तहत 4 करोड़ 10 लाख लाभार्थी को आवास उपलब्ध कराए गए। अगले 5 वर्षों में 2 करोड़ अतिरिक्त आवास बनाए जाएंगे। करीब 80 करोड़ लाभार्थी को प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण योजना के तहत फ्री राशन प्रदान किया जा रहा है। साढ़े इक्यावन करोड़ पीएम जनधन अकाउंट खोले गए और फाइनेंशियल इंक्लूजन का विश्व में एक अद्भुत उदाहरण ये बना। पीएम स्वनिधि के तहत 78 लाख रेहड़ी पटरी वालों को लोन वितरित किए गए। पहली बार आजाद भारत में किसी सरकार ने समाज के इस वर्ग की भी चिंता की है, यह अद्भुत मिसाल कायम हुआ है। हमारी यही जन कल्याणकारी नीतियों का नतीजा था कि पिछले 10 वर्षों में हमारी सरकार ने 25 करोड़ लोगों को मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स से बाहर निकाला। सभापति महोदय, इसलिए कहा जाता है कि सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, तभी तो लोग मोदी को चुनते हैं।
अब मैं अगली जाति किसानों पर आता हूं। देश के प्रमुख कृषि वैज्ञानिक और शोधक स्वर्गीय एम एस स्वामीनाथन ने कहा था कि if agriculture goes wrong nothing else will have a chance to go right. और यह सच भी है। आज हमारे अर्थव्यवस्था की हमारे अन्नदाता के बिना कल्पना भी नहीं कर सकते। कोविड के समय हमारे अन्नदाता ही थे जिन्होंने अर्थव्यवस्था के इंजन को गति प्रदान की। इसलिए प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमारे अन्नदाताओं को सहायता प्रदान करने हेतु प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की शुरुआत हुई और आज लगभग 11.8 करोड़ किसानों को 2.8 लाख करोड़ से ज्यादा की धनराशि वितरित की जा चुकी है। 4 करोड़ से अधिक किसानों को फसल बीमा प्रदान किया जा चुका है। अब तो ड्रोन दीदी के माध्यम से आज महिला समूह को किसानी की ड्रोन के माध्यम से ट्रेनिंग भी दी जा रही है। यूरिया के बढ़ते उपयोग को सीमित करने हेतु नैनो यूरिया के बाद अब नैनो डीएपी के प्रयोग को भी बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसका जिक्र इस इंटरिम बजट में भी किया गया। आदरणीय सभापति महोदय, मैं जिस प्रदेश से आता हूं वहां जल में आर्सेनिक की समस्या बहुत अधिक है और केवल बिहार ही नहीं, पश्चिम बंगाल, पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी अब समस्या अति गंभीर है और इस योजना से करोड़ों लोगों को फायदा पहुंचने जा रहा है। सॉइल और ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट और इंप्रूवमेंट की दिशा में एक ये बहुत बड़ा पहल है। आज 1361 मंडियों को ई नाम के तहत डिजिटल रूप में जोड़कर ऑनलाइन ट्रेडिंग की सुविधा भी शुरू कर दी गई है। आदरणीय सभापति महोदय, अब मैं अगली जाति महिला पर आना चाहूंगा। कौटिल्य ने कहा था कि न स्त्री रत्न समम रत्नम, अर्थात स्त्री के समान कोई रत्न नहीं। महिलाओं का सर्वांगीण विकास हो, यह आदरणीय प्रधानमंत्री जी का लक्ष्य रहा है और उसी दिशा में यह सरकार निरंतर काम कर रही है। इसलिए पीएम मुद्रा योजना के तहत 25.86 लाख करोड़ रुपए 44.16 करोड़ लाभार्थियों को वितरित किए गए, जिसमें से 30 करोड़ लाभार्थी सिर्फ महिलाएं थीं। आज 1 करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाना, बना, बनाया गया है और इस बजट के माध्यम से 3 करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य तय हुआ है। हायर Education में पिछले 10 वर्षों में फीमेल एनरोलमेंट में 28% की वृद्धि हुई। उसी प्रकार से म-, महिला लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट आज 37% तक जा पहुंचा है। मैं माननीय वित्त मंत्री जी को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आशा और आंगनवाड़ी वर्कर्स को आयुष्मान भारत के तहत कवर करने का जो घोषणा इस बजट में उन्होंने किया है, इससे इस, इन फ्रंटलाइन वर्कर्स को एक बहुत ही बड़ा सुरक्षा कवच प्राप्त होगा और कोविड काल में गांव-गांव, कस्बे-कस्बे घुसकर जिस तरह से इन्होंने टीकाकरण कराया और देश को बचाया, यह उचित सम्मान देने वाला कदम।
इसी संसद भवन ने महिला शक्ति वंदन अधिनियम पारित कर महिलाओं को समान भाग-, भागीदारी दिलाने का ऐतिहासिक कदम भी उठाया। सभापति महोदय, मैं अब अगली जाति यानी युवा शक्ति की बात करना चाहूंगा। कहते हैं ना, Europe has aged, China is ageing, India is young. हमारी सरकार ने 1.4 करोड़ युवाओं को पिछले 10 वर्षों में स्किल ट्रेनिंग प्रदान की। 2014 में जहां 16 आईआईटी थे, वहीं आज 23 आईआईटी। 14 में जहां 7 एम्स थे, वहीं आज 22 एम्स हो चुके हैं। 2014 में जहां 723 यूनिवर्सिटीज थी, वहीं आज 1113 नई यूनिवर्सिटीज। पीएम श्री स्कूल्स के माध्यम से स्कूल को न्यू Education पॉलिसी के अनुरूप तैयार किया जा रहा है और इस बजट में धनराशि को 4000 करोड़ से बढ़ाकर सा-, 6050 करोड़ कर दी गई है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट 6.1% से घटकर 3.2% हो चुका है। खेलों में विश्व स्तर पर भारत के युवा खिलाड़ियों ने इतिहास रचा है और 100 से ज्यादा पदक जीते हैं। स्टार्टअप की संख्या बढ़कर 1 लाख हो चुकी है। सभापति महोदय, किसी भी बजट की सफलता का मापदंड इससे होता है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर में कितनी बढ़ोतरी हुई। पिछले 10 वर्षों में यह 5 गुना बढ़कर आज 11.11 लाख करोड़ इस साल हो गया, जो GDP का 3.4%। और यह तब संभव हो पाता है जब आप फ्रीबीज की राजनीति को छोड़कर देश के दीर्घकालिक विकास के बारे में सोचते रहे। जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमारी सरकार बनी, तब सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के तहत राज्य सरकारों को भी कैपेक्स में बढ़ोतरी करने हेतु 50 वर्षों का ब्याज मुक्त लोन दिया गया। और हम पर आरोप लगता है कि हम राज्यों के साथ भेदभाव करते हैं। इसलिए सभापति जी, मैं अपने उधर के गठबंधन के लिए, मित्रों के लिए एक शेर पढ़ना चाहूंगा। तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिले क्यों लूटे, तेरी रहबरी का सवाल है, हमें राजन से गरज नहीं। सभापति महोदय, कैपेक्स में बढ़ोतरी का ही परिणाम था कि आज देश में गांवों में लगभग पौने चार लाख किलोमीटर नई सड़कों का निर्माण हो चुका। राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई नब्बे हजार किलोमीटर से बढ़कर एक लाख छियालीस हजार किलोमीटर हो गई। 4 लेन वाले राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई 2.5 गुना हो गई। हाई स्पीड कॉरिडोर का 500 किलोमीटर से 4000 किलोमीटर तक विस्तार हो चुका। हवाई अड्डों की संख्या 74 से दोगुनी एक सौ उनचास हो चुकी। मतलब अनगिनत ऐसे काम हुए हैं जो भूतो न भविष्य की ही कैटेगरी में आता है। और हाल में जो अटल सेतु के विकास ने भारत को वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने वाले देशों की पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया, ये भी एक अद्भुत मिसाल है जो पूरी दुनिया देख रही है। सभापति महोदय, इस बजट के माध्यम से, पीएम गति शक्ति के माध्यम से 3 बड़े रेल कॉरिडोर की संकल्पना की गई है, जो एनर्जी, मिनरल और सीमेंट कॉरिडोर, दूसरा पोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर, तीसरा हाई ट्रैफिक डेंसिटी कॉरिडोर। जैसे मान लिया जाए कि दिल्ली और पटना का रूट है जिसमें बहुत बड़ी संख्या में यात्री सफर करते हैं, इससे यात्री सेफ्टी भी बढ़ेगा, टाइम में भी कमी आएगी और ये एक बहुत ही जरूरी पहल है। सभापति महोदय, हमारे देश में हर प्रकार के रॉ मटेरियल उपलब्ध, लेकिन अफोर्डेबल ट्रांसपोर्टेशन और सप्लाई मैनेजमेंट का बड़ा इशू रहता है। जहां डिमांड है वहां तुरंत सप्लाई हो, ऐसी योजनाएं हमारे विकसित भारत की परिकल्पना को साकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। जिस प्रकार दक्षिण में सीमेंट पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है, लेकिन आवश्यकता पूरब में है, लेकिन यह कैसे तुरंत पहुंचे, ये सब कुछ साकार करेगा ये योजना और भारत एक विकसित राष्ट्र बनने की ओर बहुत तेजी से अग्रसर होगा, इन सब का जब स्वरूप खड़ा होगा। सभापति महोदय, आम रेलवे यात्री की सुविधा के लिए चालीस हजार वंदे भारत समान बोगी बनेंगे और आम यात्री को भी बेहतर यात्रा करने का एक बेंचमार्क तय हो चुका है। सभापति महोदय, आधारभूत अवसंरचना की बात हो रही है और साथ ही साथ इस सदन का ध्यान पिछले दस वर्षों के अंतरिक्ष के क्षेत्र की उपलब्धियों की ओर आकर्षित करना चाहूंगा। हमने चंद्रयान दो की विफलता भी देखी, लेकिन जैसा कि साहिर लुधियानवी कहते हैं कि हजार बर्ग गिरे लाख आंधियां उठे, वो फूल खिलके रहेंगे जो खिलने वाले। और हुआ भी ऐसा। आज चंद्रयान तीन के माध्यम से और आदित्य एल वन के माध्यम से सूर्य और चंद्रमा तक हम पहुंच गए। हमारे विपक्ष के जो साथी हैं वो GST का विरोध करते हैं। उन्हें मैं कहना चाहता हूं कि हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, अर्थात सारे प्रमाण आपके समक्ष हैं। हमारी सरकार द्वारा टैक्स संरचना में जो आमूलचूल परिवर्तन किए गए उसका नतीजा था कि GST आने के बाद दो हज़ार अठारह में मंथली GST कलेक्शन नब्बे हजार करोड़ से बढ़कर अब एवरेज एक दशमलव सात लाख करोड़ प्रति माह हो चला। टैक्स संरचना में एक महत्वपूर्ण सुधार की घोषणा आदरणीय वित्त मंत्री ने की है, जिसमें वित्तीय वर्ष दो हज़ार दस में पच्चीस हजार तक के और वित्तीय वर्ष दो हज़ार ग्यारह से पंद्रह के दस हजार तक की टैक्स डिस्प्यूट को सरकार पूरी तरह विड्रॉ करेगी, जिससे लगभग एक करोड़ टैक्स पेयर को लाभ होगा। इसके लिए मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी और वित्त मंत्री जी को भी धन्यवाद देना चाहूंगा। आज अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में यदि हम देखें, भारत का निर्यात साढ़े चार सौ बिलियन डॉलर से बढ़कर पौने आठ सौ बिलियन डॉलर हो चुका है। फॉरेक्स रिजर्व आज छह सौ अरब डॉलर हो चुका है। मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में हम पांच गुना बढ़ोतरी कर चुके हैं। आज डीबीटी के माध्यम से लगभग सवा दो लाख करोड़ की हम बचत कर चुके हैं। और इन सब का श्रेय केवल एक व्यक्ति को जाता है जो वैश्विक आर्थिक चुनौतियों के समक्ष खड़ा रहा, और वो है आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी।
और इसलिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी पर सिखों के महान गुरु गुरु गोविंद सिंह का, जिनका केंद्र हमारा पटना साहिब रहा, एक पंक्ति है जो बड़ा सटीक बैठता है, मैं उसका जिक्र करना चाहूंगा। देश शिवा बर मोहे इहे, शुभ कर्मन ते कंभु न टरू, न डरो अरिसो जब जाए लड़ो, निश्चय कर अपनी जीत करो, जब आओ की अहुद निदान बने, अति ही रण में तब जूझ मरो। जिसका अर्थ है, हे शिवा, शिव की शक्ति, मुझे यह वर दे कि मैं शुभ कर्मों को करने से कभी भी पीछे न हटूं, जब मैं युद्ध करने जाऊं तो शत्रु से न डरूं और युद्ध में अपनी जीत पक्की करूं। हम फिर जुलाई में आ रहे हैं। सभापति महोदय, धर्म और अर्थ का बड़ा मजबूत संबंध होता है और धार्मिक और आध्यात्मिक पर्यटन एक ऐसा क्षेत्र है जिससे बहुत संभावनाएं अभी छुपी हुई हैं भारतवर्ष में। अभी हाल में रामलला का भव्य मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा प्रधानमंत्री द्वारा की गई, उसने अयोध्या की सूरत ही बदल दी। आज अयोध्या में airport, world class station, hotel बन रहे हैं और आदरणीय प्रधानमंत्री ने जिस प्रकार काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, चार धाम कॉरिडोर और केदारनाथ का विकास किया, उससे लोकल अर्थव्यवस्था का बहुत अधिक विकास हुआ। मैं हाल ही में तमिलनाडु गया था, वहां ऐसी पांडुलिपियां रखी हैं जिन्हें आज तक कोई नहीं पढ़ सका। और हमारे मंदिरों में बहुत पोटेंशियल है, जो मैं सरकार से यही आग्रह करूंगा कि आज भी कई ऐसे हैं मंदिर जिनके विकास से अर्थव्यवस्था को बल मिल सकता है। स्पिरिचुअल टूरिज्म के प्रमोशन हेतु इस इंटरिम बजट में चर्चा की गई है, जिसकी प्रतिभा एज अ सेक्टर अभी देश में हार्नेस नहीं हुआ है और इस, इसको बढ़ावा देना बहुत ही सकारात्मक कदम है, जो अपार अपॉर्चुनिटीज को रोजगार के दृष्टिकोण से एक बहुत ही बड़ा स्वरूप दे सकता है आने वाले समय में। प्रभु श्री राम की बात तो पूरा देश कर ही रहा है। प्रधानमंत्री जी ने प्राण प्रतिष्ठा के बाद जो नई सोलर पॉलिसी के तहत सौर ऊर्जा से जुड़ी अत्यधिक दूरदर्शी रूफटॉप सोलराइजेशन योजना का शुभारंभ किया, जिसमें एक करोड़ उपभोक्ता 300 यूनिट बिजली मुफ्त में प्राप्त कर सकते हैं और सरकार को बिक्री भी कर सकते हैं। ये एक ऐतिहासिक कदम है जो एक सूर्यवंशी के प्राण प्रतिष्ठा के बाद एक अद्भुत उस दिन की घोषणा रही। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय वित्त मंत्री जी का आभार व्यक्त करता हूं कि इस इंटरिम बजट में एक अद्भुत घोषणा की है, पॉलिसी डिसीजन हुआ है कि इस बजट के तहत की गई कि भारत सरकार आने वाले समय में विकसित भारत के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु पूर्वोत्तर क्षेत्र को केंद्र बिंदु बना के India का ग्रोथ स्टोरी तय करने जा रही है। एक पूर्वोत्तर का वासी होने के नाते इसके लिए मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं।
सभापति महोदय, इस बजट की कई क्रांतिकारी घोषणा है, जैसे कि मत्स्य पालन की दुनिया में ब्लू इकोनॉमी दो का आरंभ होना, देश में हर जिला स्तर पर हॉस्पिटल सेटअप करना, 9 से 14 वर्ष की बच्चियों का सर्वाइकल कैंसर रोधी टीकाकरण की शुरुआत करना हमारी सरकार की संवेदनशीलता का अद्भुत परिचायक है यह निर्णय। सब बात हो और डिजिटल क्रांति की बात न हो, विश्व में एक मिसाल बन चुका भारत, जो कुल रियल टाइम डिजिटल लेन देन का छियालीस प्रतिशत भारत में ही होता है। पिछले महीने यूपीआई से रिकॉर्ड 1200 करोड़ डिजिटल क्रांति लेन लेन देन हुआ, जिसके तहत 18 लाख करोड़ रुपए का लेन लेन देन हुआ। जनधन, आधार और मोबाइल की त्रिशक्ति, जिसको हम जैम ट्रिनिटी भी कहते हैं, पर भ्रष्टाचार पे अद्भुत लगाम लगा। यह सरकार अब तक 34 लाख करोड़ डीबीटी से ट्रांसफर भी कर चुकी है और जनधन ट्रिनिटी के कारण 10 करोड़ फर्जी लाभार्थी तंत्र से बाहर किया गया। इस सरकार के इनबिल्ट मैकेनिज्म में है करप्ट प्रैक्टिस और करप्शन के खिलाफ की लड़ाई लड़ना, चाहे जो भी शोर मचा ले, ये लड़ाई निरंतर चलता रहेगा। सभापति महोदय, अनुच्छेद 370 हटाकर अंग्रेजों के कानून समाप्त कर भारतीय न्याय प्रणाली के रिफॉर्म्स लाकर लीगल सिस्टम में गुणात्मक सुधार ला भारत को दशकों के लिए कानून से सुदृढ़ करने का जो ऐतिहासिक निर्णय लिया है वो आने वाला समय याद करेगा। आंतरिक सुरक्षा तंत्र को इतना सुदृढ़ किया गया कि आम नागरिक इतना सुरक्षित देश में पहले कभी नहीं महसूस किया। नक्सलवाद के खिलाफ लड़ाई अपने अंतिम दौर में प्रवेश कर गया है और सीमित क्षेत्र में प्रभाव मात्र रह गया। सभापति महोदय, जब हमारी सरकार बनी तब हम हमने सबका साथ सबका विकास मंत्र के साथ शुरुआत की। आज हम इससे भी आगे बढ़कर सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की ओर अग्रसर है। जिस प्रकार जैम ट्रिनिटी ने इस देश के सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में आमूलचूल परिवर्तन किए, उसी प्रकार ट्रिनिटी ऑफ डेमोग्राफी, डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी के साथ सबके प्रयास द्वारा हम 2047 के विकसित भारत की ओर अग्रसर होने जा रहे हैं। अंत में मैं बशीर भद्र के शब्दों में आदरणीय प्रधानमंत्री जी के लिए यही कहना चाहूंगा, जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पर नजर है, जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पर नजर है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। प्रधानमंत्री जी की 2014 से शुरू हुई यात्रा ने कई मील के पत्थर देखे, पर कभी रुके नहीं। उनकी मंजिल यही है कि 2047 तक भारत को विकसित भारत बनाना है। बहुत बहुत धन्यवाद सभापति महोदय। मैं राष्ट्रपति के धन्यवाद प्रस्ताव का पूर्णतः समर्थन करता हूं। धन्यवाद।